असलाम अलेकुम वीवर्स, उमीद करती हूँ के आप सब्सक्राइब होगे, वीवर्स आज हम सुजी बिनाएंगे, यह है ओएल, दली ठक, मैंने इसमें ओएल जाला है, तोड़ी सी लाइची डालूंगी है, वेसे तो तक साबी जालते हैं, लाइची डालूंगी है, वेसे त मैं किसी इलाइची डालूंगी इसमें, बिसमिल्लाहिระ эфф. अब हम इसमें सुजी डालेंगे,بिसमिल्लाहिरा रहमान रहीं, यह है एक किली सुजी, एक किली सुजी में आदा लीटर अईल तलते हैं आपक शोरी मेरे वीडियो तोड़ी, मेरे हाँ सहिल रही है, यह मोबाइल इसको अची तरह मिक्स करेंगे ओल के साथ बिसमिल्ला इरह मिक्स करेंगे अच्छा जी मैंने इसको अची तरह मिक्स किया है इसको 10-15 मिनिट तक पकाएंगे ताकि इसके रंग ब्राउन हो जाए पर मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं इसके क्या-क्या मिक्स करेंगे इस तरह के सुची बहुत मज़ार और टेस्टी आती है आप भी ये रेसिपी ट्राइब करें अच्छाए विबर्स अब हम इसमें तो फानी गाते हैं इसमें रहमान एज़गे तो आपको अब तो इसमें दुछाए रख्मान रख्मान रख ज़़एंगे तो शावशा जाए कि इसको ची तरह फ्राई किया है दस से पंद्रा मिनिट के लिए इसका रंग पिर इसी तरह दर्ग हो जाता है अब हम अच्छा वीवर्स अब हम इसमें एक कप चिनी एक से टेट कप चिनी डालते हैं बिस्मिल्ला रख्माने रही है और अच्छी तरह मिक्स करेंगे चाइम बहुत तो मैं इस वज़े से मैं आपको जिल्दी से डिकाती हूँ और इसमें यह मैं डालूंगी बिस्मिल्ला रह्माने रही है कोपरा है यह मैंने अच्छी तरह इसको पीसा है बिस्मिल्ला रह्माने रही है मिक्स करेंगे इसे अच्छा वीवर्स अब हम इसमें चार से पांच चमच यह दूट डालेंगे खुश्क दूट है बिस्मिल्ला रह्माने रही है यह भी बहुत टेस्टी आते हैं इससे मैं हमेशा यह वाली दूट डालती हूं इसमें इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस वजह से मैं यह टालती हूं अभी से हम 10 मिन तक छोड़ देंगे दम पर यह लो वीवर्स हम लोकों की सुझी तैया हो चुकी है माशालला बहुत जबरदस बहुत टेस्टी हैं आप इस रेसिपी को ट्राइ करें वीवर्स यह मैं निहास के लिए ले जा रही हूं पडूसी के पर नावर वीवर्स उमीद करती हूं कि मेरी वीडियो आप सबको पसं सब्सक्राइब नहीं किया है प्ली सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो सब को मिल सकें फिलाल खुदाफेश